रूस यूक्रेन यूद शुरू होने के बाद से रूसी हमलों का शिकार बनते आई यूक्रेन ने अब रूस के अंदर घुसकर हमला करना शुरू कर दिया है हाल में यूक्रेनी सेना ने बड़ी हिमाकत दिखाती रूसी बॉर्डर में घुसकर कुरस्क शहर में भीशन तबाई मचाई रूस का कुरस्क इलाका यूक्रेन के अहम शहर खारकीव से करिब 140 कीमी दूर है ऐसा दावा है कि युक्रेनी सेना ने इलाके में करीब 350 वर्ण कीमी तक घुसपैट कर इलाकों को अपने कबजे में ले लिया उत्तरपूर रूस के कुरस्क में बिते 4 दिनों से युक्रेन की जबर जस्त छापे मारी जारी है यह रूस के किसी इलाके में युक्रेन का अब तक का सबसे बड़ा हमला है ऐसा दावाय कि रूसी सेना इस इलाके में युक्रेन के सैनिकों से जूजती दिखी है इस बीच रूस ने भी बड़ा दावा कर युक्रेनी सेना के सभी मनसुवों को खत्म करने की कोशिस की रूस ने अपने बॉडर इलाके में सुरक्षा बढ़ाने के लिए आतंग बाद रोधी अभियान चलाया रूस ने युक्रेजी सते तीन सिमावर्थी इलाकों में काउंटर ओपरेशन शुरू किया है रूस के रक्षा मत्राले ने कुरस्क में युक्रेजी ठीकानों पर टैंक क्रू के जरिये गोली बारी की और हवाई हमले के कई फुटेज जारी किये इसके अलावा रूस ने तावा किया है कि एक मिसाइल हमले में यूक्रेन का कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को तभा किया गया है साथी इसकंदर एंप कमदूरी के बैलेस्टिक मिसाइल सिस्टम ने यूक्रेन की 22 अलग मैकनाइस्ट ब्रिगेट के पहले से खोजे गए कमांड पोश्ट पर हमला किया रूस ने दावा किया है कि इस हमले में यूक्रेन के कमांड स्टाफ को बहुत बड़ा नुक्सान पहुचा है करीब 15 यूक्रेनी इसमें मारे गए है रूस ने अपने भीशन पलटवार में यूक्रेन को बड़ा संदेश देते हुए कहा कि कोई दया नहीं बरती जाएगी रूसी मंत्राले की ओर से जारी ड्रोन फुटेज में घने जंगल के बीच में कई इमार्ते देखी जा सकती थे एक यूक्रेनी बक्तरबंद वहान भी मौजूद है फिर इमार्तो में से एक में जबर्दस धमाका हुआ दावा है कि इसमें यूक्रेन का कमांड एंड कंट्रोल सेंटर था धमाके से हवा में धुए का गुबार फैल गया बता दे कि यूक्रेन के एक हजार से ज़्यादा सैनिक 20 से ज़्यादा बक्तरबंद गाडियां और 15 से ज़्यादा टैंग के साथ रूस में धावा बोला था उन्होंने कई गाओं पर कबज़ा किया था रूसी रक्षा मंत्राले ने दवा किया है कि कुरस्क में यूक्रेनी सेना को रोग दिया है रूस के रिजर्व सैनिको को इस इलाके में फिर से तैनाद कर दिया गया है कीव ने अब तक इलाके में करीब 1100 सैनिको और लगबक 15 बक्तरबंध बहानों को खो दिया है जिस मक्सस से यूक्रेन ने रूसी इलाके में घूसकर सेन्ध मारी की कोशिश की थी वह अंजाम तक नहीं पहुच पाए उन्हें अम खदेड कर बहार किया जा रहा है कबजे वाले इलाके पर भीशन बंबारी कर वापस से रूस ने नियंतरम में ले लिया है गोड़तलाब है कि यूकरेनी हमले की बज़े से कुरस्क प्रांथ के नुकलियर पावर प्लांट पर खत्रा मन रा रहा है यूकरेन के जोरदार हमले पर रूसी राष्टुपती ने भी तीखी प्रतिक्रिया दी है रूस के राश्रपती पुतीन ने रविवार को पहली बार रूस पर हमले की बात कबूली है उन्होंने यूक्रेन की इस छापे मारी की निंदा करते हुए इसे उकसावे की कारवाई बताया है यूक्रेन पर नागरिकों को निशाना बनाने का आरूप लगाया है खास बात है कि यूक्रेन ने अभी तक अपनी इस सैन करवाई को सीधे तोर पर स्विकार नहीं किया है वहीं यूक्रेनी अधिकारियों ने कहा कि घूस पैट का मकसर रूसी आबादी में डर पैदा करना है मॉस्को के साथ आखरी वारता के लिए बहतर से बहतर पोजिशन हासिल करना है